इस वक्त हम आपको सीधे लिए चलते हैं महराश्टर के सातारा में जहां पर शहीद करनल महाडिक को अंतिम विदाई दी जा रही है बड़ी तादुम तादाद में लोग यहां पहुँचे हुए हैं सेना के वरिष्ट अधिकारी पहुँचे हुए हैं पूरा काउं करनल महाडिक का नम आखों से करनल महाडिक अमर रहे के साथ उन्हें अंतिम विदाई दे रहा है और यह सीधे तस्वीरें आप देख रहे हैं महराश्ट के सतरा जिले से भारत माता की जै और करनल महाडिक अमर रहे के नारों के साथ शहीद करनल महाडिक को उनके पैत्रे गाउं पोगरवाडी में अंतिम विदाई दी जा रही है हम आपको बता दें कि जम्मु कश्मीर में भारत पाकिस्तान के सीमा पर आतंकियों के घुसपैट के खबर मिली और ऐसे में करनल महाडिक अपने साथियों के साथ साच आपरेशन पर निकल गए थे और कुपवाड़ा में ऐसे में देश के दुश्मना तंकियों से लोहा लेते हुए और अपने कुछ साथियों के साथ गंभीर रूप से घायल हो गए थे करनल संतोश महाडिक और अपचार के दौरान आखिरकार वीर गती को प्राथ हुए आज उनके पैत्रिक गाउं पोगरवाड़ी में उन्हें अंतिम विदाई दी जा रही है 41 सनी राष्ट्री रैफल्स के कमांडिंग आफिसर करनल संतोश महाडिक को नमाखों से ना सिर्फ उनका परिवार बलकि उनके साथ काम करने बाले और तमाम वो सिपाही आज यहां मौजूद हैं उनके परिजन नमाखों से उन्हें विदाई दे रहे हैं 45 साल की करनल महाडिक पूरी बहादूरी के साथ दुश्मन आतंकियों से लड़े अपने जाबाजी के लिए सेना मैडल से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है अपने पीछे एक भरा पूरा परिवार 104 साल के उनके दादा माता पिता पत्नी एक बेटा और बेटी भी पत्नी की आँखे नम हैं लेकिन फाक्र से सरूचा है जुबान पर ये अलफाज हैं कि वो अपने बच्चों को भी माभारती की सेवा में इसी तरह से सेना में भेजने के लिए तयार है आतंकियों कि इस नापाक कारगुजारियों को लेकर मन में घुसा जरूर है बगएर किसी गलत रास्ते को अख्तियार करने के एक बार फिर सेना में माभारती की सेवा के लिए अपने बच्चों को भेजने के लिए आतुर करनल महरिक की पत्नी तो तस्वीरें आप देख रहे हैं देश के रक्षा मंत्री मनहर परिकर ने भी उन्हें शद्धान सुमन दिनेश मौरिया हमारे सहयोगे इस वक्त मौझूद हैं पोगरवाडी में हमसे सीधे जुड़ रहे हैं दिनेश क्या कुछ इस वक्त का नजारा और कौन कौन से ऐसे लोग हैं जो शद्धानजली देने पहुँचे हैं करनल संतोष महरिक को कि कुछी देर पहले रक्ष्धा मंत्री मनोर करिकरत्पूर यहाँ पर आया हुँचस्पकानजली से साथ है महराज के मंत्र मंत्री साथ ही में सातारा पूरा सातारा जो है उनके गाउं करनल महाडी के गाउं में उमठ बढ़ा है कई लोगों की आखे नम है लेकिन साथी में लगातार जिनकी शहादत को वहां पर याद किया जा रहा और नारी लगाये जा रहे हैं इस तरह से इनोंने अपने फुर्बाने दिया आतंकियों की जानकर है में मत खुद अपने पीन को लेकर वहां पहुँज गया और उन्हें पूतोर जवाप जया आतंकियों तो यह जो उनकी शहादत नंकी बहार्व जोरी को आज पूरा गाउं सलाम करना है पूरा देश सलाम क बिल्कुल जी और आज जब नमाखों से विदाई दी जा रही है कुपवाडा में दुश्मना तंकियों से लड़ते विए किस तरह वीर गती को ये प्राप्त हुए नसीर एमाद हमारे सेयोगी इस वक्त हम से जोड़ रहे हैं नसीर किस तरह का ये ऑपरेशन था किस तरह की लड़ाई लड़ी यहां करनल महाडिक ने और आखरकार वीर गती को प्राप्त हुए देखिए मैं पहले ये बताना चाहूंगा कि जिस तरेन में उन्होंने आपरेशन किया उस तरेन में जो मौसम था वो काफी खराब था काफी सरदी थी लेकिन उसकी परवा किये बिना ही उन्होंने अपनी टीम को लीड किया और जो इलाखा था और जो उनको इन्फरमेशन मिली थी कि तीन लशकर के मिलेटर्स इलाके में खुपे हुए हैं और परवा कि ये दिना वो अपनी टीम को लीड करते चले गए और लगबक वो 10 किलो मेटर पाइदल चले वहाँ उस लाके तक जहां पे मिलेटर्स छुपे ह हुए थे तो जो भी तलाशी अभियान शुरू किया गया तो उसी दोरां वहाँ पर काफी घना जंगल था और उसी घने जंगल की आड में उन पर छुपके गोली चलाए गई और उससे पहले दिन लगबक तीन दिन तक उन्होंने लगातार आतन सिंग को पीशाज किया उस लाके में और रात के दोरान एक पर वहाँ से भाग निकले की लेकिन जिस दिन पे गोली चलाए गई जिस दिन वह रखवे हुए तो उस दिन लगबक दो बजे के करीब उद्होंने गेर लिया आतनक्यों को लेकिन आतनक्यों ने पीच्छे से उन परवार किया जिससे वो ग प्रगम इलाके में क्योंकि सर्दी काफी है और पहाडी काफी उंची है और काफी घना जंगल है उसकी परवा किये बिना ही अपने जो सुल्जर्स हैं उनको साथ लेके ऑपरेशन पे वो जा रहे हैं जिते बोशिया बिलकुल नसीर कुपवडा के जो हाजिना का इलाका बेहत करनल महाडी दिखने मैं आपका एक मिसाल दूंगा कि जब इन्फिटरेशन होई थी तो इन्फिटरेशन करते करते क्योंकि मिलिटन्ट जो है वो काफी तैयारी करके आते ही जब वो गुस्पैड करते हैं लेकिन उस इलाके से गुस्पैड करते हुए एक मौसम की खराबी और सर्बी के कारब एक मिलिटनेट की खुद ही मौत हुई थी। तो उससे अंदादा लगाया जा सकता है कि कैसी परिस्टिटिया है उस लाके में लाइन अप कंट्रोल पे जहां पे करनल संतोश हीद में आपरेशन लाँच किया तो इसमें और कुछ कहने की जरूरत ही नहीं ह क्योंकि जो पहड़ी अलाका है और जो घने जंगल है उसमें ऑपरेशन करना और दुश्मन कहां छुपा है वो कभी भी वार कर सकता कहां से कर सकता इसकी परवा किये बिना ही उन्होंने अपने टीम को लीड किया पिलकुल नसीर लगातार यहां इस तरह का माहौल बना होता है ऐसे में जिबकि मौसम भी बेहत खराब है इस बात की जानकारी मिलते ही कि देश के दुश्मन आतंकी यहां पर मौजूद हैं बगैर अपनी जान की परवा किये हुए करनल महाडिक अपने साथियों के साथ जब आतंकियों कि मौजूद की का यहां अंदेशा होता है और वही कुछ किया भी? ऐस तरह मेंने बताये जिस तरीकें का इलागा है वहां पे किसी बी दिशा में रिची जा सकते हैं चुप सकतीं किєapor जिस गात一下 जादा है और जो मेलेटेंट्स जन्Ãगल में आड्ड ले सकते। तो जो ही इतला मिली थी कि मिलिटेंस उस एरिया में है तो कुछ ही सेकेंड्स में रियक्ट करके एक क्वीक रियक्शन टीम जो है उसको खुद लीड किया शेहिद कर संदोश ने और उस राके तक बराबर पहुँचे और कोई उनके पास सादन नहीं था कि वो पहाड़ी चड पिल्कुल तो दुश्मन आतंकियों की ये कायराना हरकत छुप करके करनल माडिक पर हमला किया गया जिससे की वो गंभीर रूप से घायल हुए और उपचार के दौरान आखिरकार वीर गती को प्राप्ट हुए नसीर फिलाल शुक्रिया आपका इस पूरी जानकारी के उन्हें अंतिम विदाई दी जा रही है करनल संतोष महाडिक जिनका अंतिम संसकार हो रहा है देश के रक्षा मंतरी मनोहर परी करने भी उन्हें शद्धा सुमन अर्पित किये अंतिम विदाई दी हम आपको बतादें कि जम्मु कश्मीर में आतंक वाद के खिलाफ लड़ाई लड़ते हुए शहीद हुए करनल महाडिक तो पौड़ा में जब उत्तलाशी अभ्यान के लिए निकले एक्तालिस राश्ट्री राइफल के दल का नेत्रित्व करते हुए आगे बढ़े करनल संतोश महाडिक और ऐसे में घात लगाकर बैठे नातंकियों ने कायराना हरकत को अंजाम दिया और पीछे से करनल महाडिक पर हमला कर दिया करनल महाडिक के सिर पर दिया लगी और आज उन्हें नम आखों से विदाई दी जा रही है यह तस्वीरे हैं जो आखे नम कर देती है लेकिन सर फक्र से उचा उड़ता है कि भारत के एक वीर सपूत ने एक बार फिर माभारती की सेवा में अपने प्राण ने चावर कर दिये एक सो चार साल के डादा बेसुद हो गए जैसे उन्हें खबर मिली कि उनका जाबाज पूता माभारती की सेवा में अपनी प्राण गमा चुका है कि डिमें प्राण जाख जाख़े पापासं में आपासं प्राण थे क्या है जाबाज अन्प शानते ने आना यही नगों जोग कोड़ा कि यह उच्छा है हुआ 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 है तातारा के पोगरवाडी गाउं से ये सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं मारे सेयोगी दिनेश मौरिया पोगरवाडी गाउं में मौजूद है दिनेश इस वक्त जब तमाम लोगों की आँखे नम है पूरे सेनि सम्मान के साथ अंतिम विदाई दी जा रही है किस तरह की आवाज उटते सुनाई भी देती है जो जुबान पर जले ही ना हो लेकिन अपने वीर सपूत को किस तरह की श्रधांजली लोग दे रहे हैं सब्सक्राइब जिस तरह से आसंग्यों तो लोगा लेते हुए बिना किसी जादा बड़ी पीम की जिस तरह से निडर होके उनोंने आखरी दम तक लड़ते रहें उसके बाद जो उन्हें बीर गती प्राफ्ट हुए है उसके बाद आज जो है शब्दों में शायद वहाँ यहां तमें इसमें जो हम यहां पर नजारा देख रहे हैं त्रिश्य देख रहे हैं रहा करना बहुत मुश्किल हर तरफ भारत माता की जैके नारे लग रहे हैं जिनके शहादत को याद किया जा रहा है यहां लगबक आप कहरें पूरा साथा आख यहां पर उमर पड़ा है अपने इस वीर सपूत को भारत माँ के लिए जान देने वाले जवाल के और शद्धानजली देने के लिए जी प्रशादा है और यह त पस्वीरें बताती है कि किस तरह से नमाखों से अपने वीर सपूत को शद्धानजली दी जा रही है अंतिम विदाई दी जा रही है शुक्रिया दिनेश आपका इस पूरी जानकारी के लिए नसीर आपका भी बहुत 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 शुक्रिया